हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू साइंस मैगनेट दोस्तो कैसे हैं आप लोग सभी आई होप सभी बहुत अच्छे हैं शानदार हैं जानदार हैं दोस्तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं टाइप्स ओफ लाइन यानि रेखाओ के प्रकार आप लोगों को पता हैं इंजिन ड्रा लाइन ना इसको बहुत बच्छों को काफी कंफीजन होता है काफी डिफिकल्ट लगता है लेकिन आप लोग देखेंगे कितने आस्तान बाश्या में आप लोग इससे समझ सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं तो जैसा कि आप लोगों को बता है cbt2 जो होगा उसमें जो बे और लाइन तो यह जो लाइन से रेखा है इसके बारे में हम लोग आज पढ़ने वाले हैं चलिए स्टार्ट करें सेशन को गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग चलो स्टार्ट करते हैं तो जब भी आप लोगों ने कोई इंजिंग ड्राइंग देखी होगी या जब आप लोग अपने इंजिनिरिंग में थे जब आपने इंजिंग ड्राइंग बनाई होगी तो वहाँ पर आप लोगों ने बहुत लाइन आप लोगों ने खीची होगी वहाँ पर तो दोस्तों आपने रेंडम ली खीच देते होंगा यह कुछ भी है ना जैसे जैसे एक मैं अगर आप लोग यह वहले लाइन देखेंगे तो यह कंटिनुस लाइन है और दिहां से रेखेंगे न तो इसके किनारों पर एंड पर क्या हुँए ऐरो भी लग रहा है तो बहुत अलग-अलग टाइप के लाइन होती है रेखाओके अलग-लग प्रकार होता है तो हम लोग कैसे हैं वो पता होना चाहिए उसके uses क्या है वो आपको पता होने चाहिए चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं आपको बता दूँ तोटल चो टाइप्स होते हैं line के रेखाओ के प्रकार जो होते हैं वो 10 होते हैं यानि 10 प्रकार की रेखाई मिलती है सर कौन-कौन सी A प्रकार की B प्रकार की C प्रकार की D प्रकार की E प्रकार की F प्रकार की G प्रकार की H प्रकार की दोस्तो ध्यान रखिये अब आप लोग तो आपको लगेगा आई टाइप की भी कुछ होती होगी नहीं दोस्तों आई टाइप की कोई भी रेखा नहीं होती एच के जश्ट बाद में है जे और फिर जे के बाद में है के तो यहां पर आप लोग देख रहे हो टोटल टाइप्स ऑफ लाइन कितने है दस प्रकार की रे रेखा होती उसका इस्तिमाल कहां पर होता है या ई प्रकार की जो रेखा होती है उसका इस्तिमाल कहां पर होता है या आप लोग उसे कहे बार यह पूछ लेगा कि बी प्रकार की जो रेखा होती वो कैसी होती है ना तो आईए एक एक टाइप के बारे में हम लोग समझते है चलिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं A type की रेखा के बारे में A प्रकार की रेखा के बारे में सर ये रेखा होती कैसी है देखो ये होती है continuous thick line देखो इसको हिंदी में हम लोग बोलेंगे सतत मोटी रेखा एक बार इस नाम पे जाईए continuous thick line देखो थिक का मतलब तो आपको समझ में ही आ गया कि भी ये कोई एक मोटी लाइन होगी है ना जैसे देखो ये कोई एक मोटी लाइन है ये कैसी हो गई है एक पतली लाईन है तो मोटी और पतली में तो आप लोगों को समझ में आगया दोस्तों continues का मतलब कया जैसे ये continuous line है कुई बार आप लोगों देखा हुका कुछ लाईन ऐसे भी होती है होती नहीं होती तो इसको discontinuous line गोलेंगे तो जो A-type की line होती हो कैसी होती, continuous होती है, और कैसी होती है, ठीक होती है, सर इसको बना कि बता दोना, draw करके बना दोना तोको ऐसी होती है, यह बिल्कुल continuous भी है, और आप लोगों की ठीक भी है, चलिए, अब बात आती है कि जो A type के line होती है, इसके uses, उप्योग कहां पर होते हैं, दोस्तों इसके जो uses होते हैं, वो दो जगे होते हैं, ठीक है, तो पहले उप्योग को हम लोग बोल देते हैं A1, और दूसरे उप्योग को हम लोग बोल देते हैं A2, चली सर अब बताईए कहां पर इसके uses कहां पर होते हैं दोस्तों इसका पहला उप्योग है इस line का कहां पर आप लोग use करेंगे वीजीबल आउटलाइन बनाने में यानि द्रशित द्रशित आउटलाइन में सर इसका मतलब क्या है बताते हैं दूसरा uses भी आप लोग सुन लो वीजीबल एजिस बनाने में यानि द्रशित किनारे बनाने में सर समझाओ देखो जैसे for example आप लोग इहां पर देख रहे हो ये कुछ चीज है अगर दोस्तों आप लोग टॉप से देखोगे आप लोगों को ये वाला party नजर आएगगा ना ये वाला party नजर आएगगा न तो मैं आप लोगों को बुलूँ सका top view बनाओ ये कौन सी रेखा है ए type की रेखा और ये type की रेखा कैसी होती है बिलकुल continuous होती है और ठिक होती है समझ में आगी बात को अरे बास समझ में आई ये नहीं आई बिलकुल दोस्तों अगर मैं बोलो आप front से इसका front view बनाओ तो आपको front से देखोगे तो कौन सा section आपको नजर आएगा जली से बताओ देखो केवल यार ये वाला section ही तो नजर आएगा केवल ये वाला ठीक है तो front view जब आप लोग बनाओगे तो कुछ ऐसा आप लोगों को नजर आएगा तो यहाँ पर आप लोग जब इसका front view बनाओगे तो इसमें एक outline चाहिए न आपको अरे चाहिए ये नहीं चाहिए तो ये कौन सी line है ये आपकी A प्रकार की line है दोस्तो समझ में आगया तो comment करिए yes बताओ बताओ जल्ली से बताइए समझ में आगया ठीक है तो sir मुझे ये तो समझ में आगया वीजीबल outline क्या होता है और इसको मैं कौन सी type के line से बनाओ A type के line से बिलकुल समझ में आगया sir लगे हाथ वीजीबल ages भी बताओ ये क्या है दोस्तो यहाँ पर आप लोग देख पर रहे हों ये भी एक प्रकार की क्या है drawing है क्या आप लोग इसमें किनारे देख पा रहे हो क्या अरे क्या आप लोग इसमें किनारे देख पा रहे हो बिल्कुल एक continuous line, कहीं पर भी break नहीं होरी, continuous line है, तो A type की line समझ में आ गई, जल्दी से comment करके बताइए, बिल्कुल सर समझ में आ गई, एक जम में क्योशन आएगा, 4 देखेंगे, कहीं कोई रिक्कत नहीं है, चलिए, next हम लोग बात करते हैं, B type की line, अब सर्थ जो A type की line थी वो तो एक thick line थी, continuous line थी, B type की line में क्या होगा, दोस्तो ये भी continuous है, मतला बिल्कुल ऐसे आएगी, कहीं पर break नहीं होगी, ऐसे break नहीं होगी, ये भी continuous है, लेकिन क्या है, ये thin line है, पतली line है, ठीक है, तो ये continuous, thin line है, इसको आप लोग हिंदी में सतत पतली रिखा बोलेंग continuous thin line है, दोस्तो ये जो आप लोग देख पा रहो, ये भी continuous thin line है, तो इस continuous thin line, यानि B type की line का uses बहुत जगह है, सर बताओ, एक के करके use बताईए, आजाईए, तो इसके uses, उप्योग की बात करते हैं, सबसे पहला इसका use है, dimension line बनाने में, यानि विमांकन जो रेखा होती है, जो विमांकन रेखा होती है, वो कौन सी होती है, आपकी B type की line ही होती है, यानि continuous thin line ही होती है, सतत पतली रेखा ही होती है, सर बताओ कैसे समझ भी नहीं आया, देखो, आराम से समझो, tension मत लीजे है, प्लीज सारा का सारा ध्यान आप लोग इदर रखिये, आपने कोई engine drying बन ना दी, आप लोग दोस्तों अब ये भी तो बताऊगे नहीं, ये length कितनी है, दो mm है, 10 mm है, 20 mm है, तो इसके लिए आप लोग क्या करते हो, एक ऐसी line मनाते हो, इसके किनारों पर क्या लगा देते हो, arrow लगा देते हो, ठीक है, अब बीच में है न, देखो, यहां पर बीच म तो अगर आप लोग बोलेंगे, कि जो हमारी जो dimension line, ये कौन सी, मोटी line होती है कि नहीं, पतली होती है, continuous होती है, समझ में आ गई बात को, अरे समझ में आ गया क्या, जल्ली से बताइए, yes करो, बिल्कुल सर समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है, इसके दूसरे use की बात क करिए, दोस्तों जो leader line होती है, leader line, इसको हिंदी में आप लोग leader रेखा भी बोलते है, सर ये जो line होती है, ये भी कौन सी type की line होती है, बी type की line होती है, अच्छा, यानि सर ये भी पतली line है, ये भी continuous है, बिल्कुल, सर वो तो समझ में आ गया, लेकिन ये तो बुंजे बता होता है, वह किसी का 10 mm, किसी का एक मिटर, किसी का 10 cm, हर सरगिल का कुछ ना कुछ डायमिटर भी होता है, व्यास भी होता है, बिल्कुल सर, तो अगर यार माल लो, इसका diameter है 20 mm, तो मैं यार कहां पर लिखूँगा, इसे लिखूँगा, कि ऐसे 20 mm, बिल्कुल, बेकार हो जाओ इसको लीड, जुग, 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 और इधर आके इधर लिख दो, इसके dimension माल लो, इसका diameter था 20 mm, तो 520 mm लिख दो, यह जो 5 होता न, framework में, वो आप लोग इसके लिए युज़ करते हो, diameter को represent करने के लिए, व्यास को represent करने के लिए, है, समझ में आ गया, ठीक है, समझ में आगी बात को, कोई दिकत, तु देख रहूं ये लीड करती हुझा रिए, लीड करती हुझा रिए, हम बोलते है न, क्यार ये इस टीम का लीडर है, तो similarly इसके बारे में जानकारी कौन दे रही है ये लाइन दे रही है इधर बता रही है कि भाई या इसका जो डायमेटर है वो यह है ये लाइन कैसी है एक continuous thin line है समझ गए क्या बोलते नहीं हो ना समझ में आगी बात को बहुत बढ़िया सर इसका और यूज कहां पर है आईए दूसरा और तीसरा यूज इसका extension line यानि विस्तारित जो रेखा होती ना वो भी किस प्रकार की रेखा होती है विस्तारित अरे जो विस्तारित रेखा होती है वो भी कौन सी होती है बी टाइप की होती है, बी टाइप का मतलब वही सर पतली होती है और कॉंटिनूस होती है, सर बताओ, अब मुझे यह तो बताओ सर यहाँ पर जो एक्स्टेंशन लाइन है, वो है कौन सी, देखो, दोस्तो आप मुझे एक ची बताओ, यह जैसे आप लोग इसके डाइमेंशन बताना चाहरे हो कि इसके डाइमेंशन है, मालो 30 mm या 3 cm जो भी हो आप लोगों की, ठीक है, तो यहाँ पर आपने इसके डाइमेंशन लिख दी, लेकिन दोस्तो अगर आप लोग डाइमेंशन लिखने से पहले, एक देखरों ने एक लाइन निकल रही है, एक लाइन निकल तो दोस्तो यह जो एकस्टेंशन लाइन पतली है, मोटी है सर पतली है, और कंटीनियूस है, तो जो एकस्टेंशन लाइन होती है ना, ध्यान रखेंगे दोस्तो ध्यान से, यह भी किस टाइप की लाइन होती है, बी टाइप की, यानि यह भी पतली है और कंटीनियूस है, चलिए बहुत बढ़िया क्लियर है गया चले दोस्तों यस कमेंट करिए प्लीज अमन सोरो सर बेसिक इलेक्टिसिटी वाला मेरा वीडियो नहीं चल रहा है टेकनिकल टीम कॉल रिसीव में करी दोस्तों अभी 11 से टाइम रहता है उनका कॉल बेक कर लेगी परिशन मत हो ठीक है यार मैं इदर खड़ा हूँ नो टेंशन क्यों लेते हूँ यार आप यार चले आगे बहुत बढ़ी यार चलो सर और यूज बताओ दोस्तों नेक्स इसका यूज है इमेजिनरी लाइन ओफ इंटरसेक्शन पार्ट सर अब ये वाली कौन सी आगई है तो समझ में नहीं आप लोग मुझे बताईये मैंने आपको बोला यार इसकी ड्राइंग बना के मुझे बताओ अगर आप लोग ध्यान से देखोगे, यहाँ पर intersection हो रहा है, देखो यह वाला पार्ट अलग है, यह वाला पार्ट अलग है, एक दूसरे में फसर है ना, intersection हो रहा है ना, अब मैं आपको बोलो इसके engine ड्राइंग बनाओ, तो यह आपने ड्राइंग बना दी, मालो ऐसी बना इसमें अगर आप लोग ध्यान से देखोगे ना, यह वाला, तो यह वाला पार्ट यह हो गया, ठीक है सर बहुत बढ़िया, यह वाला पार्ट आप लोगों का यह हो गया, ठीक है, लेकिन दोस्तों, अगर आप लोग ध्यान से देखोगे ना, यह जो यह वाला पार्ट है इसमें दो पार्ट आ रहे हैं तो इसका पार्ट आ रहा है इसका पार्ट आ रहा है इंटर्सेक्शन हो रहा है इसको रिप्रेजेंट करने के लिए अंदर आप लोगों कि देखो कुछ लाइन आप लोग देख पार हो ना बनाई जा रही है तो ये वाली जो लाइन होती न ये को बहुत कुछ आता है आपने चार बार एलपी निकाल चुके हो पाच फ़ी बार आप निकालने जाही रहते लेकिन खुद रेलवे मंतरी आगए कि आशिज जाज जी आप प्लीज बाकी बच्चों को भी मौका दीजिया और कित्ती बार आप एलपी निकालोगे हैं है ना चले आगे चले आजाओ नेक्सर्ण लोग बात करते हैं सर बी टाइप की लाइन के कुल्मला की चार उज़ सर और भी बताओ बहुत जगे यूज़ होता है इसका बिलकुल दोस्तो तो B टाइप की लाइन आपको पता यह continuous थी लाइन होती है इसके और uses की बात करते हैं दोस्तो hatching जब भी आप लोग hatching करोगे उस hatching में कौन सी लाइन का use होता है बी टाइप की लाइन का use होता है अब सर यह hatching होती कहां पर है थोड़ा बता दो सर मुझे नहीं पता मुझे engine drawing नहीं आती तो बताते है tension क्यों लेते हो दोस्तो यह मालो आपका यह कुछ part था इसको मैंने बीच में से काटके इसकी drawing बनाने की कोशिश करी यह दोस्तो बीच में से काटा आपने तो दोस्तो जो देखो यह बीच में से जब आपने काटा तो इसकी जो drawing बनेगी वो ऐसी बनेगी लेकि मैंने इसको ऐसे से कर दिया इससे क्या पता पढ़ रहा है इससे पता पढ़ रहा है कि यह पार्ट आपका काटा हुआ है इसको आपने किसी रिप्रेजिन कर दिस हैचिंग से कर दिया तो दोस्तो जब भी आप लोग हैचिंग करोगे इसमें कुछ लाइन का यूज होगा ना यार इसस तो है नहीं इसवाले पार्ट में जाके एसे लिखदो आप अप अपको यहां पर हैचिंग करनी पढ़ेगी कोई ना को यूज करنا पड़ेगा तो कौनचि लाइन का यूज होता है यहां पर भी टाइप की लाइन yaनी continuous thin line का use होता है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया चलो आजाओ सर और बताओ छट्टा use कहां पर है दोस्तो outline of revolve section जो revolve section होता है ना उसकी outline बनाने के लिए सर नहीं आया मुझे समझ में सर नहीं आया ना ठीक है दोस्तो आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो कहीं पर rent पर रह रहरे होंगे है मतलब जैसे मानले तैधा है घरवालों से दूर अपनी पढ़ाई के लिए कई कई दूसरे शहर में मानले तो कुछ बत्चे आप मेसे ऐसे भी होंगे जो मैस में खाना खाते हूंगे मैस की जो चीज मुझे बताओ, जब आप लोग इंजिन में बोलो, इसका टॉप व्यू बनाओ, तो दोस्तो टॉप व्यू बनाओ गे, तो जो उसकी आउटलाइन होगी, अब देखो यह गुमाओदार है, तो यहाँ पर यह जो गुमाओदार है न, इसमें दोस्तो इस वाले पार्ट क रिप्रजेंट करने के लिए जिन लाइन का यूज किया जाता है, वो कौन सी होती है, पतली और कंटिनुस होती है, यह नि कुल मिला के बी टाइप की होती है, तो बी टाइप की लाइन का एक यूज मैंने आप लोगों को और बता दिया, चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स रिप्रेजेंट करने के लिए देखो ऐसे, यह का है, यह क्या है आप लोगों की चैन्टर लाइन है, लेकिन मान लेते हैं दोस्तों बहुत चोटा सर्केल, इसमें कहाँ पर आप लोग एक सेंटर लाइन बनाओगे, बढ़ दैश, फिर नहीं बैट पाएगो ना, तो इसमे है कि एवल आप लोग सिंपल एक छोटी सी लाइन मना देता है यह continuous thin line होती है निए B type के line होती है तो आप लोग उसे कई बार पूछा जाए short central line कौन से type के line होती है आप लोग बोलोगे B type के line होती है clear है क्या सर प्लीज मेरे general science batch कर दो मैंने गलती से cbt2 वाले ले लिया कोई बात ने dream team जी आपका हो जाएगा एक बार है ना calling team आप सको call कर लगे ठीक है परिशा मत वा करो इदर पढ़ो आप tension क्यों लेते हो दोस्तों और दोस्तों जो दाइगनल लाइन होती है यानि विकर्ण जो रेखा होती है वो कौन सी होती है मोटी होती है पतली होती है पतली होती है पतली continuous जैसा कहीं पर आप लोगों को बनेगी पतली बनेगी और continuous बनेगी यह नहीं बी टाइप की लाइन बनेगी लेकिन सब्सक्राइड लाइन होती है दोस्तों समझो मेरी बात को एक चीज मुझे बता हो यह आपके पास में नट है यह बोल्ट है बहुत जन्नों को confusion होता है नट कौन सा होता है बोल्ट कौन सा ठीक है सबसे प assessments मैंने बोला इसका top view बनाऊ तो दोस्तों जब आपने इसका top view बनाया तो सको क्या-क्या दिखे गा जब आप कोई दिया हूआ इसका नहीं दिया हुआ इसका जब टॉप बनाना और को कुछ ऐसा नहीं चराएगा आपको इस वाले पार्ट का यहां से देखोगे तो इसका top view वैसे फिर आप लोग देखोगे यहाँ पर यह जो यह वाला पार्ट ना यह वाला पार्ट इसके ड्राइंग बन गई यह लेकिन अगर आप लोग देखोगे इस वाले पार्ट में कुछ क्या है इसके चूडिया भी है तो उसको represent कैसे करोगे उसको represent करने के लिए इस प्रकार की line का use किया जाता है मतलब इस line से क्या represent हो रहा है कि इस वाले भाग में क्या है thread बने हुए है चूडिया बने हुई है तो दोस्तो thread को represent करने के लिए ये जो आपने line बनाई न ये वाली जो line बनाई ये कौन सी है ये continuous thin line है यानि B type की line है दोस्तों समझे या नहीं समझे बोलते हैं नहीं हो आप यार समझ गए? बहुत बढ़िया चलिए आगे चले तो किस किस को समझ में आ गई ये टाइप की line जल्दी से बताएए बिलकुल सर मुझे समझ में आ गई दोस्तों B type की line किस को समझ में आ गई? बिलकुल सर मुझे समझ में आ गई अब हम लोग बात करते हैं C type की line की अब चलो सर बताओ C type की line होती कैसे? सर continuous होती है कि या सब मोटी होती है क्या र Bunu स्मोटी तो अब क्यों हो गई तो सरी अकिन अस पतली हो और दोस्तो इसी लाइन को, जो C टाइप की लाइन है ना, इसे हम लोग शौर्ट ब्रेक लाइन भी बोलते हैं, छोटी अवरोधक रेखा भी इसको बोलते हैं, क्या बात है सर मजा आ गया, आया क्या, बिल्कुल सर आया, सर इसके यूजेज बताओ या सर, ये वाली लाइन का कहाँ पर यूजेज करेंगे, समझ में नहीं आ रही है, कहाँ यूजेज करोगे सर इसका, दोस्तो इसका यूजेज लिमिट औफ पार्चल और इंटरप्टेर वियो, एह सर क्या इंग्लिश लिग दे सर समझ में नहीं, आपको समझना ही नहीं है, ये देखो, ये समझ में आ गया, हाँ सर अभी इंदी लिग दिया, अभी समझ में नहीं आएगी, मैं आपको समझाता हूँ, जैसे मान लीजिए, इसका बहुत बहत बहतरीन में आपको एक्जम्पल देता हूँ, बहुत बहतरीन, ठीक है, मान लेते हैं दोस्तों, बहुत बहतरीन के एक्जम्पल द मालो ये मेरे पास में कोई कार्ड है ना कोई भी कार्ड है माली ये दोस्तों को चीए ऐसे दो पार्ट में आपका वह गया मालो ऐसे हो गया तो कुल मिलाके आप लोग देखोगे यہ एक इर्रेगुलर बाउंड़री ये ऐसे लोगी इसको हिपान मतलब माल लो आप लोगों का ऐसे बचा इसका यह वाला पाट तूट गया तो इसकी जब ड्राइंग बनाओगे ना तो दोस्तों ऐसे फ्री इस वाले लैंड का यूज करोगे ठीक है इसको बोलते हैं C टाइप की लाइन कैसी होती है सर D टाइप की लाइन है ना देखो C टाइप की लाइन को आप लोगों ने शौट ब्रेक लाइन बोला था चोटी अवरोदक रेखा बोला था जो D टाइप की लाइन होती है इसको हम लोग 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 ब्रेक लाइन के नाम से भी जानते हैं लंबी अवरोदक रेखा के नाम स ठीक है? तो अकर आपसे पूछे D type की line होती कैसे तो आप लोग बोलोगे sir constituents ही होती है होती ही पतली है लेकिन jig-zag होती है जैसे continuous thin तो यह होती है लेकिन jig-zag है है अरे समझ गए क्या? तो आप लोग बोलोगे sir कैसी यह continuous thin है और कैसी यह jig-zag ठीक है चले चले भीया चले दोस्तों आप में से बहुत से लोग है जिनके सपने है एलपी टेक्निशन बनना लेकिन करना जीवन में कुछ भी नहीं है महनत नहीं करनी है कुछ बच्चे कमेंट करते हैं सर मुझे आरार भी जैई बनना है सर यूटूब पर क्लास डाल दो मैंके निकल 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 चार साल का स्लेबर्स है मुझे सर यूटूब पर करा दो एक मेने के अंदर दोस्तो मैं इदर आप लोगों के लिए पूर्ण समर्पित हूँ अगर आप लोग पढ़ने वाले हैं सेलेक्शन होगा लेकिन जो पढ़ा रहा हूं उस पर ध्यान दीजिए जैसे मैं बता रहा हूं उसको फॉलो करो ठी ठीक है आजाओ चलिए सर समझ में आगया यह जो डी टाइप की लाइन होती है वो पतली होती हो जिग जैग ऐसे होती है सर ऐसे होती है जो आपने भी बनाया ठीक है सर अब इसका सर यूजेस तो बता दो इसको मैं यूज कहां पर करूँगा देखो एक्चुली मैं इसका य छोटी सा और अच्छा बनाता हूं अच्छा मतलों अ इसमें चिशा एसा कुछ करके बोल्ट था ठीक है कि मैंने आपको बोला इसकी इंजेव्य ड्रैंक बनाऊ तो कि आ पने बनाना इसस्टेर्ट किया मैंने इसका ये विव बनाऊ एना जिए फ्रंटिव बनाऊ इसका तो ऐसा कुछ आप लोग बना होगे, ठीक है, लेकिन दोस्तो यार, इतना बड़ा बनाने की क्या जरू होता है, एक जैसा ही तो है, एक जैसा ही तो है, एक जैसा ही तो है, तो दोस्तो जब एक जैसा पार्ट होना, एक जैसा पार्ट, तो दोस्तो हम इत्ती बड़ी ट्राइंग क सर इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है आगे भी आगे भी कैसा है बिल्कुल ऐसा ही है समझ में आ गई तो अगर आप लोग ध्यान से देखोंगे ड्राइंग में कम इस्थान में अगर आपको दिखाना है मैं इतना बड़ा यूज क्यों करूं अपनी ड्राइंग शीट करा बताओ, यस करके बताईए अगर आपको समझ में आ गया तो, आ गया समझ में, चले आगे, चलिए, नेक्स नम लोग बात करते हैं, इटाइप की लाइन का, सर इटाइप की लाइन होती कैसी है, दोस्तो ठिक होती है, लेकिन कैसे होती है, डैश होती है, है ना, ऐसे continuous लाइन न अतलब क्या है, ऐसी होती है, ऐसे होती है, continuous नहीं है, ठीक है, सर इसका use क्या है, दोस्तो इसका use है hidden, यानि ए द्रश्यत है न, छिपे वे भाग को, छिपे भाग को, छिपे भाग को, छिपे भाग को दिखाने के लिए, ठीक है, कैसे सर समझो मेरी बात को, दोस्तो मुझे यह कोई आपके पास में cylindrical रोड थी जिसके अंदर क्या था यह छेद है ठीक है दोस्तों मैं आप लोगों को बोलू कि side view बनाओ side view बनाओ तो आप जब इसका side view बनाओ खे तो ऐसा कुछ बनेगा इससे प्रतीत हो रहा है कि यह कुछ छेद है ठीक है लेकिन मैंने आपको बोला इसका top view बनाओ इसका top view माओ तो इसका top view बनाओ ग्था लेकिन क्या आपको प्रतीत हो रहा है क्या donkey'sρί緝 क मैं अदर कुछ शेद वगेरा कुछ है क्या प्रती तो रहे कि नहीं जबकि देखो के बीच में पार्ट और है जो कि इस वाले ड्राइंग में आप लोगों को नहीं दिख पा रहा तो यह जो hidden ठीक लाइन है वो क्या है डेश दिलाइन है सर इसका यूज बिलकुल सेम वही hidden पार्ट को दिखाने के लिए वही जल्दी से बताओ जल्दी से बताओ कितने टाइप की लाइन पड़ी सर A टाइप की पड़ी है सर B टाइप की पड़ी है सर C टाइप की पड़ी है सर D टाइप की पड़ी है सर E टाइप की पड़ी है सर F टाइप की पड़ी है G टाइप, H टाइप, J टाइप, K टाइप ये ये बाकी के जो है व अगर आप लोग dash thick line का use करेंगे,अगर कहीं पर dash thin का use करा तो हरी सब जगें आपके engine drawing में dash thin का use होगा,ठीक है।थीक है ?चलिए,चलिए,दोस्तो ठीक है,देखो difference कहाता है गर मालोगोी drawing मेर भूत जदा यह ठिक line use हो गई। यह प्रकार के line बहुत जदा use हो गई। तो hidden line को use करने के लिए आप लोग दोस्तो थिन वाली use कर लेना या आपके दोस्तों इंजेंग डाइन पे बहुत जड़ा thin line use हो गई तो फिर hidden part को दर्शाने के लिए आप लोग thick line का use करना ऐसा इसका concept होता है ठीक है समझ में आगई बात को ठीक है सर मुझे तो complete पढ़ना है देखो इतने शांदर तरीके से चाहे लीवर हो मशीनों को इसा भी टॉपिक हो बिल्कुल शांदर आप लोगों को समझ माजाएगा best content proper animation के माध्यम से सब कुछ यहां पर आप लोगों को पढ़ाया जाता है कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी ठीक है सर इसके आप लोग फीचर बताईए और मैं आप लोगों को यह फिर से बतातूं जो serious बच्चे हैं उनके लिए मैंने price अभी कम कर रखी है सर मिलेगा क्या सुनलो smart board animation classes है daily live class होती है अगर आप लोग क्लास मिस कर देते हो तो आपको recording में मिलेगी हर topic में आप लोगों कवर कर रहा हूं यहाँ पर डेड़ साल की validity है यह जो 1399 रुपय का है content bilingual मिलेगा चाहिए आप English वाले बच्चे हों हिंडी वाले कोई रिक्कत नह सर मैंने chapter पढ़ लिया हां सर अब देखो previous year के सारे question बंद रहे हैं ठीक है तो join कैसे करना है play store पे जाईए science magnet अप इंस्टॉल करिए procedure बताता हूं आपको tension ना लीजिए science magnet अप इंस्टॉल कर इसके course वाले section में जब आप जाओगे तो यहाँ पर मिल जाएगा basic science and engine for alp cbt2 प आप पर कराता हूं कभी मैं आप लोगों को basic engineering है ठीक है समझ में आगई बात को और दोस्तों कैसे लगी class please comment करके बताईएगा कि आपको समझ में आया lines रेखाओ के प्राकार समझ में आ गया class अच्छी लगी तो please after the class comment करके बताईएगा कि हाँ सर मुझे समझ में आ गया